हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है test iq में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में डिस्कस करेंगे theory of machine के प्रीवियस एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन। ये हमारे टेस्ट सीरीज़ का पांचवा वीडियो है। पहले के चार वीडियो यदि आपने नहीं देखे हैं तो उनको ज़रूर देख लेना। आपको डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, नहीं तो आपको जो है प्लेलिस्ट वाला जो सेक्शन है वहाँ पे आपको ऊपर मिल जाएगा। एक एक क्वेश्चन को हम बहुत ही डिटेल में डिस्कस करेंगे और ये वीडियो आपके लिए टेस्ट के रूप में होगा हमेशा की तरह, जिससे आपको वीडियो के एंड में बताना है कि आपके कितने राइट हुए। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, in a pulley and belt drive if the M is mass of belt per unit length, the velocity of belt for maximum power transmission is equals to. तो जब पावर मैक्सिमम होगी उस टाइम उसकी वेलोसिटी क्या होगी। तो ये वीडियो, ये क्वेश्चन जो है आपको वीडियो को पॉज करके करना है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। यदि आपको इसका डायरेक्ट आंसर याद है तो बहुत अच्छी बात है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि जो पावर ऑफ belt होती है उसका फॉर्मूला क्या होता है। यदि मैं बात करूं power of belt, P is equals to हो जाएगा, आप सभी को फॉर्मूला यह याद होगा, T one minus T two into क्या हो जाएगा, वेलोसिटी। टी वन क्या है, यहाँ पे आपको डायग्राम में दिख रहा होगा, ये जो टाइट साइड है इसमें जो टेंशन है वो आपका टी वन हो जाएगा और ये जो स्लैक साइड है यहाँ पे आपका टेंशन टी टू हो जाएगा। और वी जो है इस belt की वेलोसिटी है मीटर पर सेकेंड के अंदर। और एक होता है आपका मैक्सिमम टेंशन। मैक्सिमम टेंशन और टाइट साइड का जो टेंशन होता है इनमें रिलेशन क्या होता है, T max minus T C. ये टी सी क्या है, ये है आपका सेंट्रीफ्यूगल टेंशन। और सेंट्रीफ्यूगल टेंशन का फॉर्मूला होता है एम वी स्क्वायर, टी बराबर एम we square. अब यदि मैं यहाँ पे टी वन कॉमन ले लेता हूँ इस पावर वाले फॉर्मूले में, तो ये यहाँ पे टी वन कॉमन आ गया, one minus T two by T one into V. और एक फॉर्मूला आपने ये और देखा होगा कि T one by T two बराबर E to the power mu of theta. अब यहाँ पे T one by T two जो है ये यहाँ पे हम पुट कर देते हैं, तो यहाँ पे हमारा जो पावर है वो क्या आ जाएगा, टी वन और one minus one upon E to the power mu of theta into V, ये हो गया। और यहाँ पे हम वैल्यू पुट कर देते हैं टी वन की, T max minus T C, T C की वैल्यू है एम we square और ये आपका वी आ जाएगा और one minus one upon E to the power mu of theta. अब क्या है कि मैक्सिमम पावर की यदि मैं बात करूं, फॉर मैक्सिमम पावर, हमको क्या करना पड़ेगा, D P by D V जो है वो ज़ीरो करना पड़ेगा, तभी हमारी मैक्सिमम पावर आएगी। तो यदि मैं इसको ज़ीरो करता हूँ तो यहाँ पे देखिए ये जो v है इसके मल्टीप्लाई होगा तो टी मैक्स इंटू we का जो डिफ्रेंशिएशन क्या हो जाएगा, सिर्फ टी मैक्स रहेगा और एम वी क्यूब हो जाएगा, तो ये आ जाएगा थ्री एम वी स्क्वायर। मुझे उम्मीद है कि आप सभी को डिफ्रेंशिएशन तो आता होगा, ज़्यादा इसको बताने की ज़रूरत है नहीं, बराबर ज़ीरो हो जाएगा। तो यहाँ से हमारे पास क्या आ जाएगा, यहाँ से हमारे पास, मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, यहाँ पे हमारे पास v की वैल्यू आ जाएगी T max upon three M, T max upon three M, और ये we square है तो यहाँ पे रूट आ जाएगा। तो ये जो हमारा वेलोसिटी है ये किसके लिए है, मैक्सिमम पावर ट्रांसमिशन के लिए। तो हमारा आंसर यहाँ पे डी करेक्ट हो जाएगा। ये जो टी है ये यहाँ पे मैक्सिमम टेंशन इन belt है। तो मुझे उम्मीद है कि आप सभी को ये समझ में आया होगा। बस आपको थोड़ा सा belt के बारे में बेसिक पता होना चाहिए। कभी हम और वीडियो में belt के बारे में पूरी जानकारी डिस्कस कर लेंगे यदि आपको नहीं पता है तो। यदि आपको नहीं पता है और आपको ऐसा वीडियो चाहिए तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Crowning of a pulley is done to. तो pully के अंदर हम क्राउनिंग क्यों करते हैं? Avoid slipping of the belt, increase strength of the pulley, enable pulley rigidly fix to the shaft, prevent the wear and fear of the belt. ये फियर नहीं है, टीयर होगा यहाँ पे। तो यहाँ पे आपको बताना है कि क्राउनिंग क्यों करते हैं। तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि क्राउनिंग होती क्या है। यहाँ पे आपको डायग्राम दिख रहा होगा pully का। तो यहाँ पे देखिए ये बेसिक सिलेंड्रिकल pully है, लेकिन यहाँ पे देखिए कॉन्वेक्स क्राउन, यानी कि इसको थोड़ा सा टिल्ट कर दिया, ये तो बाहर की साइड कर दिया तो ये हो गया कॉन्वेक्स, अंदर की साइड करेंगे तो ये कॉनकेव हो जाएगा। और ये स्ट्रेट टेपर का मतलब है कि इसको थोड़ा सा टेपर कर दिया और बीच में से यहाँ पे स्ट्रेट रख दिया और थोड़ा थोड़ा कॉर्नर से टेपर कर दिया, तो straight taper with centre flat, यानी सेंटर में फ्लैट है लेकिन कॉर्नर पे इसको थोड़ा सा स्ट्रेट कर दिया। ये हम क्यों करते हैं? क्योंकि जो pully होती है वहाँ पे स्लिपिंग बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए हम स्लिपिंग को अवॉइड करने के लिए क्राउनिंग करते हैं। तो ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा, avoid slipping of the belt. A reciprocating engine running at 90 radian per second is supported on spring and static deflection of spring is 4 millimeters. When engine runs, the frequency of vibration of the system will be. तो यहाँ पे आपको बताना है फ्रीक्वेंसी ऑफ vibration. तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, मैं चाहता हूँ कि आप इसका आंसर ज़रूर दें। तो सबसे पहले आपको इसका फॉर्मूला पता होना चाहिए। यदि मैं बात करूँ नेचुरल vibration की, तो नेचुरल vibration के लिए natural frequency का जो फॉर्मूला है वो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा आपकी रूट के बाई एम। यहाँ पे के क्या है, स्प्रिंग स्टिफनेस, और एम जो है मास है, और इसके बराबर एक और फॉर्मूला होता है root G by delta. G यहाँ पे क्या हो गया, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन, और डेल्टा हो गया आपका डिफ्लेक्शन। जो चीज़ आपको दे रखी है उसी हिसाब से वैल्यू पुट कर दीजिए। तो यहाँ पे आपको क्या दे रखा है, static deflection of spring is four M M. तो यहाँ पे आपको जी की वैल्यू कितनी रखनी है ये भी दे रखी है आपको टेन, और डिफ्लेक्शन आपको दे रखा है four M M. Four M M को अपन को मीटर में कन्वर्ट करना है, क्योंकि ये जो है जी इसकी वैल्यू मीटर पर सेकंड स्क्वायर है। तो यहाँ से हमारे पास क्या आ जाएगा, ten to the power four upon four इसका रूट। तो रूट करेंगे तो ये टेन स्क्वायर आ जाएगा और ये टू आ जाएगा, यानी कि सौ अपॉन दो यानी पचास हमारे पास रेडियन पर सेकंड आ जाएगा। तो ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा। सिंपली आपको याद क्या रखना है, natural frequency का फॉर्मूला ये होते हैं रूट के बाई एम। कहीं पे देखिए ये एस बाई एम भी लिखा रहता है। स्प्रिंग को हम स्टिफनेस को एस से भी रिप्रेजेंट करते हैं और के से भी करते हैं, और रूट जी बाई डेल्टा, ये दोनों फॉर्मूले आपको पता होना चाहिए, क्योंकि यदि आपको स्टिफनेस और मास देता तो आप ये फॉर्मूला यूज़ करते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Whirling speed of a shaft coincide with the natural frequency of the dash, longitudinal vibration, transverse vibration, torsional vibration या फिर कपल्ड बिटवीन टोर्शनल vibration. तो यहाँ पे आपको बताना है व्हर्लिंग स्पीड जो है वो किस में होती है, ट्रांसवर्स vibration या फिर लॉन्गिट्यूडनल vibration, कैसा vibration होगा। तो सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि व्हर्लिंग स्पीड होती क्या है। देखिए जब हमारी शाफ्ट जो है वो हॉरिजॉन्टल होगी तो शाफ्ट जो है ये मान लो हमारी शाफ्ट है, ये शाफ्ट जो है रोटेट कर रही है। जब ये रोटेट करेगी तो इसके खुद के सेल्फ वेट की वजह से इसमें डिफ्लेक्शन होगा और ये जो रोटेट करती हुई ऐसे बेंड हो जाएगी। जब ये बेंड होगी तो यहाँ पे इसमें डिफ्लेक्शन कितना होगा, मान लो ये वाई है, इतना इसमें डिफ्लेक्शन हुआ। तो ये, ये जो वाई है इसका फॉर्मूला होता है E upon W N by W. W N यहाँ पे क्या है, अभी हमने निकाला था natural frequency, वो natural frequency है, और डब्लू जो है इसकी फ्रीक्वेंसी है, यानी कि शाफ्ट की फ्रीक्वेंसी है। तो एक ऐसी कंडीशन आती है, यानी कि एक ऐसी स्पीड होती है जहाँ पे ये जो natural frequency है और ये शाफ्ट की फ्रीक्वेंसी है, ये दोनों मैच हो जाती है। और ये मैच कहाँ पे होती हैं, ये क्रिटिकल स्पीड पे होती हैं।
तो जैसे ये इक्वल होगी तो आप सभी को पता है कि ये y की वैल्यू कितनी हो जाएगी, ये दोनों इक्वल होते ही वन हो जाएगा, नीचे वन माइनस वन यानी कि y की वैल्यू आपके पास इनफाइनाइट आ जाएगी। इनफाइनाइट का मतलब आप समझ रहे हैं यहाँ पे, यानी कि ये जो डिफ्लेक्शन है ये इनफाइनाइट हो जाएगा, यानी कि ये शाफ्ट हमारी क्या हो जाएगी, ब्रेक हो जाएगी, शाफ्ट ब्रेक। आप सभी को पता है एक शाफ्ट होती है उसके ऊपर कितना लोड लगा रहेगा, पूरी जो मशीन होती है वो माउंटेड होती है, तो वहाँ पे बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। तो ये जो विर्लिंग स्पीड है ये बहुत ही नुकसानदायक चीज़ है। और किस में होती है, ये ट्रांसवर्स vibration जब होता है वहाँ पे विर्लिंग स्पीड होती है। तो जब ये natural frequency से मैच होती हैं तो इस कंडीशन को हम क्या बोलते हैं, रेजोनेंस। तो ये रेजोनेंस कंडीशन नहीं होनी चाहिए, ये बहुत ही ज़्यादा नुकसानदायक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, a rake is a gear in which. तो यहाँ पे आपको बताना है कि रेक क्या होता है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है ये, तो सभी कर देंगे मुझे उम्मीद है। तो यहाँ पे आपको डायग्राम में ये आपका रेक है और ये इसके ऊपर जो रोटेट कर रहा है ये पिनियन है। तो इस सिस्टम को हम बोलते हैं रेक एंड पिनियन गियर। तो ये जो रेक होता है ना ये स्ट्रेट होता है। तो यहाँ पे जो हमारा ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा, teeth are cut on the flat surface. तो ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि ये जो रैक होता है यानी यहाँ पे यदि हमारी कोई फ्लैट सरफेस है उसके ऊपर यदि हम टीथ बना दें तो वो आपका रैक बन जाएगा, और पिनियन तो जो है ये सर्कुलर आपका गियर होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे आपको मैच करना है spur gear, helical gear, worm gear, bevel gear, ये सभी जो है पावर किस में ट्रांसमिट करते हैं। जैसे यहाँ पे दिया गया है transmit motion between non parallel and non intersecting shaft. दूसरे में दे रखा है transmit motion between parallel shaft, transmit motion between intersecting shaft, और यहाँ पे दे रखा है transmit motion between parallel shaft and और नॉन पैरेलल। तो यहाँ पे आपको मैच करना है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, अच्छे से इस क्वेश्चन को अटैम्प्ट कीजिए, यहाँ से आपके बहुत सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे। फ्रेंड्स यहाँ पे आपको डिफरेंट टाइप ऑफ गियर दिख रहे होंगे डायग्राम में। सबसे पहले हम बात करते हैं स्पर गियर की। तो स्पर गियर जो होता है वो सबसे बेसिक गियर होता है। ये जो होता है ये दो पैरेलल शाफ्ट को कनेक्ट करता है। तो यहाँ पे जो है हमारा किससे मैच हो जाएगा, यहाँ पे सेकंड दे रखा है transmit motion between parallel shaft. तो ये जो ए है वो टू के साथ में मैच हो जाएगा। उसके बाद में हेलिकल गियर, हेलिकल गियर जो होता है यहाँ पे आपको डायग्राम में दिख रहा होगा, हेलिकल गियर जब मैच मैच में होते हैं यानी कि दो गियर जब कॉन्टैक्ट में होते हैं तो ये पैरेलल शाफ्ट के लिए भी होते हैं और नॉन पैरेलल के लिए भी होते हैं। तो यहाँ पे जो है बी जो है वो फोर्थ के साथ में मैच हो जाएगा।
और फिर हम बात करते हैं वॉर्म गियर की। तो यहाँ पे देखिए ये आपको वॉर्म गियर दिख रहा होगा, ये शाफ्ट इधर जा रही है और ये इसकी क्रॉस में जा रही है। इसका मतलब ये किन को कनेक्ट करेगा, ये नॉन पैरेलल और नॉन इंटरसेक्टिंग, यानी कि ये फर्स्ट के साथ में मैच हो जाएगा। और बेवल गियर, बेवल गियर जो होता है यहाँ पे देखिए ये आपका बेवल गियर है, ये शाफ्ट ऐसे जा रही है और ये ऐसे जा रही है, यानी कि ये इंटरसेक्टिंग शाफ्ट के लिए यूज़ होता है। तो transmit motion between intersecting shaft, ये थर्ड के साथ में मैच हो जाएगा। अब यहाँ पे आप नोटिस करेंगे, ऑप्शन देखोगे तो यहाँ पे सी में दोनों में ही टू दे रखा है, यानी कि इसमें ये लिखा गया है कि जो हेलिकल गियर होता है वो सिर्फ पैरेलल शाफ्ट में ही मोशन ट्रांसमिट करता है। लेकिन यहाँ पे आप इस डायग्राम में देखिए, ये आपका हेलिकल गियर है, ये दोनों गियर जो है जो इंटरसेक्टिंग नॉन पैरेलल यानी कि जो पैरेलल नहीं है उनमें भी मोशन ट्रांसमिट कर रहा है। इसका मतलब यहाँ पे दो नहीं, यहाँ पे चार होगा, तो ये ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा, लेकिन यहाँ पे दो की जगह चार होगा। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये चीज़ समझ में आई होगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Cam convert the rotary motion into. तो ये जो हमारी cam होती हैं, यहाँ पे आपको cam दिख रही है और ये आपकी हो गई फॉलोवर। तो cam जो है ये कौन सी मोशन को, रोटेरी मोशन को किस में कन्वर्ट करती है, रोटेरी मोशन में, translatory motion, both rotary and translatory, या फिर नन ऑफ these. तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। यहाँ पे आपको डायग्राम में दिख रहा होगा, ये जो है आपका रोटेट कर रहा है यानी कि रोटेशनली मोशन है, इसको इस मोशन में कन्वर्ट करता है, यानी कि ये कौन सी मोशन है, इसे हम टू एंड फ्रो यानी कि ट्रांसलेटरी मोशन कहते हैं। तो यहाँ पे हमारा आंसर बी करेक्ट हो जाएगा, ट्रांसलेटरी मोशन, यानी कि फॉलोवर का जो मोशन है वो ट्रांसलेटरी, ट्रांसलेटरी मोशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैंने ज़्यादा जो बेसिक पार्ट है हमारा पहला चैप्टर है उसके क्वेश्चन नहीं लिए हैं, क्योंकि वो हम कई बार डिस्कस कर चुके हैं, इसलिए इसमें मैंने अच्छे क्वेश्चन डिस्कस किए हैं। इसलिए यदि आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को सबसे पहले लाइक ज़रूर करें और दोस्तों को शेयर करना ना भूलें। हर एक स्टूडेंट एक कम से कम एक या दो स्टूडेंट को शेयर करेगा तो बहुत ज़्यादा शेयर हो जाएंगे, तो इसलिए कम से कम अपने फ्रेंड को ज़रूर शेयर करें। क्वेश्चन देखते हैं। A steel ball of mass 2.4 kilogram is tied to a string and whirled in the horizontal plane in a circle of diameter 2 meter at the constant speed of 20 RPM. The tension in the spring is. तो यहाँ पे आपको डायग्राम में जो दिख रहा है ये काम आपने बचपन में ज़रूर किया होगा, यानी कि आपने रस्सी के एक पत्थर बांधा होगा और उसको घुमाया ज़रूर होगा, इतना काम तो सबने किया होगा। तो यहाँ पे आपको पूछा गया है कि ये जो आपका बॉल बांधी है आपने, इसका जो मास है ये कितना देर का है, 2.4 किलोग्राम, और ये जो सर्कल बन रहा है इसका डायमीटर आपको 2 मीटर दे रखा है। तो डायमीटर 2 दे रखा है तो इसकी रेडियस कितनी हो जाएगी, 1 मीटर।
और इसकी स्पीड जो है वो 20 आरपीएम है। तो सिंपली आपको क्या बताना है, बताना है आपको कि इसमें टेंशन कितना होगा। तो इस साइड जो टेंशन है आपका टी होगा और इधर आपका फोर्स एफ होगा। जब इक्विलिब्रियम कंडीशन में होगी तो ये जो फोर्स है ये टेंशन में, यानी कि ये दोनों इक्वल होंगे। तो कुल मिला के यदि हम टेंशन निकालें चाहे फोर्स निकालें, बात तो एक ही है। तो इसका फॉर्मूला सिंपल सा होता है, एम आर ओमेगा स्क्वायर, और एम आर ओमेगा की वैल्यू क्या होती है, two pi N by sixty, इसका स्क्वायर हो जाएगा। बस वैल्यू पुट कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा 2.4 किलोग्राम इंटू रेडियस कितनी है, रेडियस आपकी हो गई 1 मीटर। ये ध्यान रखना, कई बार स्टूडेंट यहाँ पे ये डायामीटर दे रखा है, ये डायरेक्ट पुट कर देते हैं, जहाँ से वैल्यू जो है आंसर डबल आ जाएगा। और यहाँ पे वैल्यू पुट कर दीजिए, 2 पाई की वैल्यू आप डायरेक्ट पुट कर दीजिए, एन की वैल्यू कितनी देर की है, 20 अपॉन सिक्सटी का स्क्वायर कर दीजिए। बस ये आपको सिंपल सी कैलकुलेशन करनी है और आपका आंसर आ जाएगा। ये वैल्यू कितनी आएगी आंसर, 10.5 न्यूटन। तो ऑप्शन हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। सिंपली आपको पता क्या होना चाहिए यहाँ पे, इस क्वेश्चन से आपको क्या पता चल रहा है, एम आर ओमेगा स्क्वायर, इतना आपको पता होना चाहिए। और ओमेगा की तो वैल्यू आप सभी को पता है कि two pi N by sixty होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Sensitivity of an isochronous governor is 0, 1, 2 या फिर इन्फिनिटी। तो यहाँ पे आपको दो चीज़ें पता होनी चाहिए। सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि sensitivity ऑफ governor क्या होती है, दूसरा आपको ये पता होना चाहिए कि isochronus governor क्या होता है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि sensitivity क्या होती है। sensitivity, sensitivity का फॉर्मूला होता है आपके mean speed, mean speed to the range of speed, range of speed. Mean speed यानी कि क्या होती है, जैसे आपकी मीन स्पीड एन है तो ये क्या होती है, maximum speed plus minimum speed divided by 2, ये आपकी क्या हो जाएगी मीन। तो यहाँ पे आप पुट कर दीजिए N one plus N two upon two. और रेंज ऑफ स्पीड क्या होती है, रेंज यानी कि मैक्सिमम माइनस मिनिमम, यानी N one minus N two, ये आपकी sensitivity का फॉर्मूला हो गया। अब आपको ये पता होना चाहिए कि आइसोक्रोनस, isochronus governor क्या होता है। isochronus governor उसे कहते हैं जब स्पीड जो है वो कांस्टेंट होती है सभी रेडियस ऑफ रोटेशन पे, यानी कि हम लिख सकते हैं if the speed is constant, constant for all radius of rotation, radii of rotation. यानी कि यदि हम आर को इंक्रीज़ करें या फिर डिक्रीज़ करें तो हमारी जो स्पीड है वो क्या रहेगी, कांस्टेंट रहेगी। तो जब हमारी स्पीड कांस्टेंट रहेगी इसका मतलब क्या है, एन वन बराबर एन टू हो जाएगा। कुल मिला के हमारी स्पीड कांस्टेंट है। तो जब हमारी स्पीड कांस्टेंट है तो sensitivity कितनी आ जाएगी, यानी कि यहाँ पे ऊपर जो भी कुछ लिखा हुआ है अब वो नीचे क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। तो कुल मिला के ये वैल्यू कितनी आ जाएगी, इनफाइनाइट। तो इसका मतलब क्या है, sensitivity उसकी कितनी हो जाएगी, इनफाइनाइट। तो ऑप्शन यहाँ पे डी करेक्ट हो जाएगा। तो कुल मिला के यहाँ पे दो चीज़ें आपको समझ में आई होगी कि sensitivity क्या होती है, isochronus governor क्या होता है और उसकी sensitivity कितनी होती है। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। ये क्वेश्चन बहुत ही अच्छा है, मैं चाहता हूँ कि इसको एक बार आप अटेम्प्ट ज़रूर करें। यदि आपको फॉर्मूला पता है तो इसको अटेम्प्ट ज़रूर करें, नहीं तो आपको सॉल्यूशन देखना है। जैसे a flywheel is connected to the punching machine, if supplied 400 newton metre torque at 20 radius per second radian per second mean speed, if total fluctuation of speed not more than plus minus two percent, then mass moment of inertia of flywheel will be. तो यहाँ पे आपको मोमेंट ऑफ इनर्शिया flywheel का बताना है। तो इसका जो फॉर्मूला होता है, यदि मैं बात करूँ maximum fluctuation, maximum fluctuation of energy delta E max, इसका फॉर्मूला होता है आपके I omega square into C S. यहाँ पे ये सी एस क्या है, कॉफिशिएंट ऑफ फ्लक्चुएशन। क्या है, कॉफिशिएंट ऑफ फ्लक्चुएशन। यहाँ पे देखिए आपको दिया कर, दे रखा है total fluctuation of speed not more than plus minus two percent. तो ये जो आपका सी एस है ये कितना दे रखा है, plus minus two percent. Plus minus two percent का मतलब क्या है, यहाँ पे फोर परसेंट, फोर परसेंट का मतलब है इसकी वैल्यू ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर आ जाएगी। और यहाँ पे ओमेगा क्या है, ओमेगा आपकी मीन स्पीड है। क्या है आपकी मीन स्पीड। और आपको देखिए जो मीन स्पीड ही दे रखी है कितनी, ट्वेंटी रेडियन पर सेकंड दे रखी है। इसका मतलब हमारे पास सी एस की वैल्यू आ गई और मीन स्पीड आ गई। और ये जो आपका मैक्सिमम फ्लक्चुएशन एनर्जी कितनी है, आपको जो टॉर्क है वही मैक्सिमम फ्लक्चुएशन एनर्जी है, तो कितनी है फोर हंड्रेड न्यूटन इंटू मीटर। तो डेल्टा ई की वैल्यू यहाँ पे मैं पुट कर देता हूँ, ये आपका हो गया फोर हंड्रेड, अलग कलर से लिख देता हूँ ताकि आपको कन्फ्यूजन ना रहे। मैं यहाँ से डिस्कस कर रहा हूँ फोर हंड्रेड बराबर हो जाएगा आई तो अपन को निकालना है मोमेंट ऑफ इनर्शिया, ओमेगा की वैल्यू आपको दे रखी है ट्वेंटी का स्क्वायर हो जाएगा इंटू सी एस की वैल्यू कितनी है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो फोर, तो ये ट्वेंटी का स्क्वायर कितना हो जाएगा फोर हंड्रेड, तो फोर हंड्रेड से फोर हंड्रेड कैंसिल हो जाएगा और आई की वैल्यू हमारे पास आ जाएगी one upon zero point zero four, जिसे हम लिख सकते हैं नीचे तो फोर ऊपर हंड्रेड आ जाएगा यानी कि ट्वेंटी फाइव, और इसकी यूनिट हो जाएगी किलोग्राम इंटू मीटर स्क्वायर। तो ऑप्शन यहाँ पे हमारा बी करेक्ट हो जाएगा। अब यहाँ पे आपको ध्यान क्या रखना है, मैक्सिमम फ्लक्चुएशन ऑफ एनर्जी जो है इसका फॉर्मूला होता है I omega square into C S. लेकिन आपको यहाँ पे आप ये क्वेश्चन जो है बुक में देखोगे तो आपको ओमेगा वन ओमेगा टू दोनों निकाल रखा है, बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड कर रखा है, लेकिन आपको कॉम्प्लिकेटेड नहीं करना है, आपको सिंपली ये फॉर्मूला ध्यान रखना है आई डेल्टा ई मैक्स बराबर I omega square into C S, और सी एस क्या है यहाँ पे कोएफिशिएंट ऑफ फ्लक्चुएशन। अब यहाँ पे गलती क्या करता है स्टूडेंट, यहाँ पे गलती ये करता है कि ये जो प्लस माइनस टू दे रखा है इसकी वैल्यू टू ही रख लेता है, लेकिन प्लस माइनस टू का मतलब क्या है, ये जो रेंज है ये है फोर परसेंट और four percent zero point zero four होता है। तो मुझे उम्मीद है कि आप सभी को ये क्वेश्चन समझ में आए होंगे। तो फ्रेंड्स आप ये बताइए मुझे कि आपको दस में से कितने क्वेश्चन सही से आ रहे थे, आपने कितने क्वेश्चन के लिए ट्राई किया और कितने रॉन्ग हुए, कमेंट ज़रूर करा करें। आप हर वीडियो में कमेंट करके अपनी राय ज़रूर दिया करें। नेक्स्ट वीडियो बहुत ही जल्दी आएगा, इसलिए आप यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और अपने फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर करें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो वीडियो को कंप्लीट देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।